Hi friends, very good evening to all of you. तो जैसा कि आपको पता है bank of maharashtra का स्केल टू एंड स्केल थ्री का रिक्रूटमेंट ऑलरेडी आ चुका है एंड प्रोबेबली अभी तक आपने एग्जाम भरना है, नहीं भरना है, कब भरना है, ये सारा चीज़ आप सोच रहे हो। सो, मैं आपको कुछ याद दिलाना चाहता हूँ एंड बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट जो है स्टडी प्लान, हम तैयारी कैसे करें, ये जो सवाल है इस सवाल का एक बेहतरीन जवाब मैं आपको देने वाला हूँ थ्रू स्टडी प्लान। सो आप स्टडी प्लान के पीडीएफ को डाउनलोड करना ना भूलिएगा। With this welcome to ixambee my friends. तो अगर आप bank of maharashtra की तैयारी करना चाहते हैं एंड अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, right, so you can go to our website and look for the Bank of Maharashtra scale two and scale three का कोर्स। एंड ऑल्सो अगर आप फॉरेक्स के लिए एलिजिबल है तो फॉरेक्स में एक अच्छा वैकेंसी आया है, you should not miss, right, so you should also not miss the course that is there in our website. तो शुरू करते हैं सबसे पहले वैकेंसी से, राइट, कि स्केल टू एंड स्केल थ्री में क्या है वैकेंसी। तो वैकेंसी हंड्रेड एंड फोर हंड्रेड respectively है एंड फॉरेक्स में ट्वेंटी फाइव है। सी ट्वेंटी फाइव इन नंबर्स में be you know looking very small, but अगर हम स्पेशलिटीज की बात करें ना कि फॉरेक्स ऑफिसर मतलब ये स्पेशलिस्ट ऑफिसर है, उस हिसाब से पच्चीस का vacancy is good. I mean it's, it's literally very good vacancy. तो अब हम देखते हैं एग्जाम पैटर्न। तो देखो आपका जो जनरलिस्ट है, मतलब स्केल टू एंड स्केल थ्री, जिसका स्टडी प्लान हम, हम डिस्कस करने वाले हैं, उसमें आपका इंग्लिश के तीस क्वेश्चन आएंगे, बीस मिनट आपको टाइम मिलेगा। क्वांट्स के तीस क्वेश्चन आएंगे, बीस मिनट मिलेगा, और रीजनिंग के तीन क्वेश्चन आएंगे, बीस मिनट मिलेगा, और प्रोफेशनल नॉलेज के साठ क्वेश्चन आएंगे, साठ मिनट मिलेगा। तो आप जैसा देख पा रहे हो, आपको प्रोफेशनल नॉलेज में हर क्वेश्चन के लिए एक मिनट है, लेकिन आपको क्यू आर इंग्लिश में नहीं है। तो देखो अग, आपके पास मतलब यहाँ पे तो उन्होंने एक्सपीरियंस मांगा है, राइट। सो आप ये एज्यूम करता हूं कि आपका क्यू आर ई एकदम वीक नहीं है, आपने कुछ तो पढ़ा है। अब हम बात आते हैं प्रोफेशनल नॉलेज। तो देखो प्रोफेशनल नॉलेज में बहुत सारा चीज़ आप ऑलरेडी जानते हो through your experience, through your studies, right. But कुछ चीज़ों को आपको कनेक्ट करना है तो you can connect through the study plan and our course. So let's begin friends with the study plan, ठीक है। तो हम सिर्फ इस पे बात करेंगे स्केल टू स्केल थ्री। फॉरेक्स के लिए ना एक अलग से वीडियो आएगा where we are going to discuss this study plan, ठीक है। तो देखो we have divided this is in six weeks, ठीक है। तो वीक वन में आपके क्वांट्स को जैसे शॉर्टकट ट्रिक, सिंप्लीफिकेशन सीरीज है ना, ये सारा चीज करना है। रीजनिंग में ब्लड रिलेशन, डायरेक्शन, डिस्टेंस, ये सी चीज करना है।
उसके बाद इंग्लिश में parts of speech, tense plus rules of grammar, ये सारा चीज़ आपको पढ़ना है। अब आते हैं प्रोफेशनल नॉलेज में, राइट। तो देखो किसी भी एग्जाम में सिक्स मंथ का करंट अफेयर इंपॉर्टेंट होता है, उस हिसाब से इसको सिक्स वीक्स में स्प्रेड किया गया है। But it completely depend on you कि अगर आपके पास टाइम की कमी है या आप इतना सारा एक साथ अभी रिटेन नहीं कर सकते हो तो आप इसको ना चार मंथ का भी पढ़ सकते हो with a retention of let's say you know more than ninety percent. मतलब आपने चार मंथ में जो भी पढ़ा है उसका नब्बे परसेंट आपको याद होना चाहिए। मतलब आप एक रिविजन के लिए सब्सटेंशियल टाइम दे रहे हो, राइट। तो ये जो प्रोफेशनल नॉलेज में आप देख पा रहे हो, क्वांट्स में, रीजनिंग में, ये पूरा चीज़ जो लिखा हुआ है ना, ये हमारे कोर्स के अकॉर्डिंग आपका लिखा हुआ है, right. For example week one में आपको क्या क्या पढ़ना है, आपको बीपीडिया अगस्त के मंथ का पढ़ना है, पीआईबी सीए के वीडियो अगस्त मंथ के देखने हैं। अब कितना बड़ा बीपीडिया है, ये जो बीपीडिया है ना, ये समवेयर अराउंड सेवेंटी पेजेस का है पूरे मंथ का। ये पढ़ने में आपको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। ये जो पीआईबी वीडियो है, कितने वीडियो है, तीन वीडियो है, समवेयर अराउंड तीस तीस मिनट के तीन वीडियो है, है ना, मतलब नब्बे मिनट। अगेन पूरे वीक में नब्बे मिनट निकालना है, इजी डील। अगर मैं बताऊं economic and banking finance CA August की बात करूं, है ना, तो ये कितने मिनट का वीडियो है, चालीस चालीस, टोटल एटी मिनट्स का वीडियो है। मतलब दो वीडियो चालीस चालीस मिनट का दो वीडियो है, तो समवेयर अराउंड एटी मिनट्स। तो देखो कितने क्रिप्स एंड छोटे कंटेंट में we are providing you everything, right. तो ये आप डिटेल्ड प्लान डाउनलोड करो so that you know you can obviously take a print out and you can revise and you can you know start your preparation based on this. And and अगर आप अच्छे से मेहनत करोगे ना तो यहाँ पे आईबीपीएस के दूसरे exams या एसबीआई के दूसरे exams जैसे, मतलब SBI PO and SBI clerk जैसे इतना रश नहीं होता है। There is a high chance कि आप सेलेक्ट हो जाओगे if you are following you know a a path. अगर आप डिस्टॉर्टेड, मतलब कभी ये कभी वो पढ़ रहे हो तो शायद मुश्किल है, लेकिन अगर आप इस प्लान को फॉलो कर रहे हो so you know it is going to work. तो ये मैंने week one, week two, week three, week four, week five, week six. तो देखो week, week five and week six में मैंने बहुत सारा जगह रखा कि जहाँ पे आप रिवाइज कर पाओ, ठीक है, a substantial place for you to revise. So आप, आप इसके बाद लाइव क्लास शेड्यूल भी बन जाएगा। मैं बहुत जल्द एक फॉरेक्स ऑफिसर के लिए आपके लिए वीडियो बनाऊंगा where you will get to know that. So with this you know we are done. Thank you and all the best. Let's meet in some other lecture. Till then, unfold your potential with ixambee, and always remember, ixambee helps you prepare 50% faster.